हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं हूं स्मिता और आज हम बात करने वाले हैं कि सर्दियों में छोटे बच्चों को कैसे नहलाना चाहिए। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें और हमारी वीडियो सबसे पहले देखें। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। जैसे ही सर्दियाँ स्टार्ट होती है, हमारे मन में ऐसे सवाल आते हैं कि बच्चों को सर्दियों में नहलाना चाहिए या नहीं, अगर नहलाए तो कैसे नहलाए। जहाँ गर्मियों के मौसम में बच्चे बड़े आराम से और मज़े से नहा लेते हैं, क्योंकि वे भी नहा कर अपने आप को एकदम से फ्रेश महसूस करते हैं। साथ ही नहाने के बाद उन्हें नींद भी बहुत अच्छी आती है। तरोताज़ा तो सर्दियों में भी नहाने के बाद लगता है, क्योंकि नहाने के बाद शरीर हल्का सा लगने लगता है। लेकिन सर्दियों में नहलाते समय बच्चों का विशेष ध्यान रखना पड़ता है, ताकि नहाते समय शिशु को हवा न लग जाए, जिससे उसे सर्दी जुकाम भी हो सकती है। तो चलिए हम बताते हैं कि बच्चों को सर्दियों में नहलाते समय हमें क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए। पहला है, आप बच्चों को नहलाने से पहले उसकी सारी चीज़ें जैसे कपड़े, तौलिया, तेल, साबुन, सारी चीज़ों को एक जगह पर रखकर तैयार कर लें, ताकि नहलाते समय आपको बीच-बीच में उठकर न जाना पड़े और न ही बच्चों को इंतज़ार करना पड़ेगा। वैसे आप बच्चे को ठंड नहीं लग सक लगेगी। जब दूसरा है, जब आप अपने बच्चों के लिए पानी तैयार कर रही है तो पानी को ज़्यादा गर्म तैयार ना करें, क्योंकि शिशु की त्वचा एकदम से कोमल होती है। इसके लिए आप अपनी कोहनी की त्वचा को पानी में डालकर उसका टेम्परेचर चेक करें, फिर गुनगुने पानी से आप बच्चे को नहलाएं। तीसरा है, सर्दी के मौसम में बच्चों को एक दिन छोड़कर नहलाएं। जिस दिन ज़्यादा ठंडी हवा चल रही है उस दिन बच्चे को आप स्पंज स्नान करवाएं। स्पंज स्नान का मतलब है कि एक गीले कपड़े से शिशु को सर से लेकर पांव तक अच्छे से साफ करना। चौथा है, जिस दिन आप बच्चों को नहलाती है तो इस बात का ध्यान रखें कि बच्चों के कपड़े कपड़े पहले ही ना निकाल दें, क्योंकि इससे उसे ठंड लग जाएगी। बल्कि सारी तैयारी करके और बाल्टी में पानी भरकर ही उसे बाथरूम में ले जाए, फिर उसके कपड़े निकाल ले, ताकि वहाँ पे उसे ठंड ना लगे। बच्चे को नहलाने का टाइम सही होना चाहिए, जैसे 11 से 1 बजे का टाइमिंग एकदम बिल्कुल सही है बच्चे को नहलाने के लिए। तो आप 11 से 1 बजे ही सर्दी के मौसम में बच्चे को नहलाएं। अगर ज़्यादा सर्दी है तो आप कमरे में और बाथरूम में दोनों जगह हीटर चालू कर दें, ताकि बच्चा जब भी नहा कर निकले तो उसे ठंडा नहीं लगे। नहलाने से पहले आधा घंटा पहले आप शिशु को गुनगुने तेल से मालिश करें।
अगर आप उसे तुरंत मालिश करने के तुरंत बाद नहला देते हैं तो उसे सर्द गर्म होने के चांस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसीलिए आप शिशु को नहाने से आधा घंटा पहले मालिश करें, फिर आधा घंटा बाद ही नहलाएं। आप बच्चे को सर्दी में पाँच से सात मिनट से ज़्यादा ना नहलाएं। आप कोशिश करें कि बच्चे को पाँच मिनट तक ही नहलाएं। अगर जिस दिन आपको शैम्पू करना हो बच्चे को, उस दिन आप सात मिनट तक बच्चे को नहला दें, लेकिन पाँच से सात मिनट से ज़्यादा आप बच्चे को सर्दी के मौसम में बाथरूम में ना रखें, नहीं तो इससे सर्दी होने की संभावना ज़्यादा बढ़ जाती है। नहलाने के बाद बच्चे को धूप में ज़रूर ले जाए। अगर बच्चे सर्दी के मौसम में ऐसे भी बोलते हैं कि बच्चे को धूप में ले जाना अच्छा माना गया है, तो नहलाने के बाद उसे धूप में ज़रूर ले जाए, इससे बच्चों की बॉडी हेल्दी बनी रहेगी। दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।